कब एकर बनना हो तो बास बनना लेकिन कभी तोता मन बनना दोता बोलता तो बहुत है लेकिन जादा ओजाय तक ऊड़ नहीं सकता बास बोलता बहुत कम है लेकिन सबसे उठाई पर उठता है और बागी पन्चों का राजा होता एक बास आज मैं आपको पांच इसे पॉइंट्स बताऊंगा जो कि हर इंसान को पांच से सीखना चाहिए और लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग है इन पांच पॉइंट्स में पहला लेसन इगल फ्लाई अलोन पांच अकेले उड़ता है और बाकी पंचियों के मुकाबले सबसे उचाई पर उड़ता है पांच अकेले उड़ेगा लेकिन कभी भी चिडिया और छोटे पंचियों के साथ नहीं उड़ेगा पाज हमेशा है तो बाज के साथ उरता है या फिर अकेला होता है और इस समय ये सीख मिलती कि छोटी सोच वाले लोगों से हमेशा दूर रहें और अकेले रहो क्योंकि यही वो समय है जब खुद को जानने का असली मौका मिलता है दूसरा लेसन बाज का विजन बहुत जादा क्लियर होता है और बहुत जादा स्ट्रोंग होता है बाज अपने शिकार को 5 किलमीटर दूर से ही देख लेता है और जब एक बार उस अपना लक्ष दिख जाता है तो उसके बाद चाहे रास्ते में कितनी भी मुश्किले क्यों नाए वो अपने लक्ष को हासिल करके ही दम लेता है इससे भी एक बहुत बड़ी सीख मिलती है कि अपना विजन क्लियर रखो और उसे हासिल करने में फिर चाहे कितनी भी मुश्किले क्यों नाए पीछे मत अटो उस बाज की तरह तीसरा लेसल बाज कभी भी मरे वे जानवरों को नहीं खाता वो हमेशा जिन्दा शिकार करता है और इससे हमें ये सीख मिलती है कि जो हमारा पास्ट है वो मड़ चुका है तो अपने उन मरे हुए सड़े हुए थोड़स पर ध्यान मत दो और अपनी आने वाली ताजी फ्रेश जिन्दगी पर ध्यान लगाओ अपने पास्ट की पुरानी यादे जो तुम्हें तंग करती है उन्हें वही रहने तो जहां पर उसकी जगह है और तुम्हारे पास्ट की जगह है तुम्हारे पास्ट में उसे वर्तिमान में जगह मत दो क्योंकि एक बार अगर तुम्हारा पास्ट तुम्हें कभी प्रजाट में नहीं रहने लेगा पास्ट में तुम्हारा साथ कितना भी बुरा क्यों न हुआओ वो सब याते हैं वो सब थोड़ से मठ चुके हैं और उस बाज की तरह बनो जो कभी भी मरी हुई चीजों को नहीं खाता। चोथा लेसल, जब आंदी तुफ़ान आते हैं तो बाज बहुत ज़ाधा एक्साइटेड हो जाता है। जब बारिश होती है तो सारे पंची चिपकर बेड़ जाते हैं लेकिन बास को बड़ा मजाता है। जब तेज हवाई चलती है तो बाज उन हवाओं के सारे और तेजी से उपर के और उठता है। और उपर उड़ते उड़ते इतना उपर उड़ जाता है कि बादलों से भी उपर पहुंच जाता है। और इससे भी एक भौत बड़ी सीख मिलती है कि मुसीबत में मज़ा डूंडो। और नेपोलियन हिलने एक पर कहा था कि हर बड़ी चुनोती अपने साथ में एक बहुत बड़ा आउसर लेकर आती तो उस बाज की तरह तुम भी अपने आउसर को पेचानो और जिस जिन तुमने आउसरों को पेचान लिया तो सारी मुश्किले तुमारे नीचे होगी और तु अपने गोसले में से सोफ्ट अकास को हमीशा निकाल देता है ताकि बाज का जो बच्चा होता है वो उसमें कमफरटेबल ना हो सके क्योंकि अगर वो गोसले में कमफरटेबल हो गया तो वो वहीं रहना पसंद करेगा लेकिन बाज ऐसा कभी होने नहीं देता बाज एक में उतनी ही जदा अनकंफरटेबल हो जाएगी